Hello everyone, welcome to my channel. आज इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं value, variable and data types. तो ये पर्टिकुलर वीडियो सिर्फ थ्योरी पार्ट कवर करेगा एंड नेक्स्ट वीडियो में we will cover the practical part. Okay, so what is a value? Value क्या होता है? Value is a specific piece of data और information that can be stored, manipulated और used in a computation. तो value क्या है? Value एक डेटा या इंफॉर्मेशन होता है जिसको हम की स्टोर करवा सकते हैं, मैनिपुलेट करवा सकते हैं या कंप्यूट कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल आपकी डेट ऑफ बर्थ, आपकी डेट ऑफ बर्थ एक डेटा है जिसको हम स्टोर करवा सकते हैं, कंप्यूटेशंस कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल हम कैलकुलेशन कर सकते हैं कुछ, जैसे हम एज कैलकुलेट कर रहे हैं डेट ऑफ बर्थ से, या हम उसमें ईयर्स ऐड कर रहे हैं या हम डेज ऐड कर रहे हैं, तो we can manipulate also, right. तो ये होता है value. बट इसमें एक पर्टिकुलर वर्ड यूज हुआ है डेटा। तो डेटा क्या होता है? Data can be any piece of information such as number, text, image, audio, video. कोई भी डेटा, कोई भी इंफॉर्मेशन जिसको हम डिजिटली रिप्रेजेंट कर सकते हैं कंप्यूटर साइंस में, that can be a data. For example text, image, audio, video, ये सब डेटा है। और अगर आप देखेंगे वर्ल्ड में all the softwares, every program is around data. If there is no data तो मतलब कोई कंप्यूटर में कुछ नहीं है, मतलब नो यूज, राइट। तो सब कुछ डेटा के अराउंड है। आप व्हाट्सएप पे मैसेज भेज रहे हैं, टेक्स्ट मैसेज भेज रहे हैं, ऑडियो वीडियो भेज रहे हैं, दैट ऑल इज डेटा। तो सब कुछ डेटा के अराउंड ही चल रहा है। बट हम programming लैंग्वेज हम डेटा वर्ड यूज नहीं करते, हम value वर्ड यूज करते हैं। To represent data we use value word, ठीक है। तो अगर मैं value बोल रहा हूँ तो मतलब मैं कोई ना कोई डेटा बोल रहा हूँ कि लेट्स से कि what is the value of name, तो नेम की क्या value, it can be my name, right, Sajid. तो that way. Next is what is a variable. अगर आपके पास डेटा है और आप उस डेटा को यूज करना चाहते हैं, बट आप डायरेक्टली यूज करना चाह रहे हैं, डायरेक्टली यूज करिए, but somewhere you will need a container, right, to hold that data. तो अगर हमें वो डेटा रखना है अपने पास होल्ड करके, तो हमें एक कंटेनर की नीड है, एक बॉक्स की नीड है, और वही कंटेनर Variable कहलाता है जो कि उस डेटा को स्टोर करके रखता है, ठीक है। अब जो हमने कंटेनर यूज़ किया उसका कुछ ना कुछ नाम होता है और उस नाम को हम एज ए रेफरेंस फर्दर अपने कोड में यूज़ करते हैं। Variable बनता कैसे है? सिंपल सा सिंटैक्स है। We use a keyword, keyword can be let, const और वार, बट यहाँ पे हमने वार यूज़ किया है, तो वार लेट कॉन्स्ट क्या होता है वो हम फर्दर देखेंगे। बट मैंने कीवर्ड यूज़ किया। कीवर्ड, कीवर्ड क्या होता है? कीवर्ड एक वर्ड है बेसिकली टू रिप्रेजेंट कि हम यहाँ पे Variable बना रहे हैं, तो Variable बनाने के लिए कीवर्ड यूज़ करना पड़ेगा। फॉर एग्जांपल आपको फंक्शन बनाना है या आपको कोई पर्टिकुलर कोड करना है JavaScript में, तो उसके लिए डिफरेंट डिफरेंट कीवर्ड्स होते हैं, आप उनमें से यूज़ कर सकते हैं। तो Variable बनाने के लिए ये कीवर्ड है जो मैंने यूज़ किया है। देन Variable का नाम, तो message is the name of the variable. तो मैंने यहाँ पे जो मैसेज वर्ड यूज, ये वर्ड यूज़ किया है, ये मेरे Variable का नाम है, एंड हेलो वर्ल्ड मेरी value है। तो what is a value? Value is hello world, message is variable and where is the keyword. आप बोलोगे इक्वल टू क्या है, तो इक्वल टू इज ऑपरेटर है जो कि फर्दर वीडियोस में कवर होगा, and hello world is my value is a string value. तो स्ट्रिंग क्या होता है वो भी हम जस्ट कवर करने वाले नेक्स्ट स्लाइड में, ठीक है। तो हमें अगर कभी भी कोई value किसी Variable में असाइन करनी है तो variable will be on the left side and value will be on the right side. मतलब राइट साइड value को हम स्टोर करवा रहे हैं इस कंटेनर में जो कि लेफ्ट साइड में, और उसका नाम है मैसेज, ठीक है। तो ये होता है Variable. प्रैक्टिकली हम इसको देखने वाले हैं नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है।
अब बात आता है डेटा तो बहुत टाइप का होता है, जैसे अभी हमने देखा टेक्स्ट होता है, ऑडियो होता है, वीडियो होता है, तो क्या डेटा की टाइप्स भी होती है? डेफिनेटली डेटा की टाइप्स होती है, बट वो Data Types को रिप्रेजेंट कैसे करते हैं कंप्यूटर साइंस में, उसके लिए Data Types यूज होती है। तो generally data types two types की होती है, primitive and non primitive. Primitive directly like primitive is like most basic data type, ये ओरिजिनल Value स्टोर करवाती है। Original volume means just for example मेरे हाथ में एक बॉल है, मैंने पूछा है मेरे हाथ में क्या है, बॉल, राइट? तो एक्चुअल बॉल है, मैंने ऐसा तो बोला नहीं कि मेरे हाथ में कुछ ऐसी चीज़ है जो आपको वहाँ जाके मिलेगी, मेरे हाथ में बॉल है and you know it's a ball, right. Next is कि मेरे हाथ में एक एड्रेस है, आपने पूछा ये क्या है, तो मैंने बोला ये मेरे घर का एड्रेस है, बट वो घर तो नहीं है, इट्स जस्ट अ एड्रेस। आपको अगर मैं वो एड्रेस दूँ तो आप मेरे घर पे जा सकते हैं। तो primitive एंड Non Primitive भी सेम वे में वर्क करती हैं, ठीक है। Non Primitive जस्ट एक्चुअल जो डेटा होता है उसका रेफरेंस रखती है। रेफरेंस मीन्स आपको उसका एड्रेस मिलेगा, कौन सा एड्रेस, मेमोरी एड्रेस की मेमोरी में वो किस पर्टिकुलर एड्रेस पे जाके है, स्टोर हुई है, तो आपको उसका मेमोरी एड्रेस मिलेगा, ना कि एक्चुअल Value. बट Primitive में हमें एक्चुअल Value मिलेगी, ठीक है। अब Primitive Data Types होती कौन कौन सी है, तो Primitive Data Type में सबसे पहले आती है नंबर। तो आप कोई भी नंबर JavaScript में रिप्रेजेंट करना है तो उसके लिए नंबर Data Type होती है। अगर आपको ऐसा कोई आपकी सिचुएशन है जिसमें आपके जनरली टू आंसर्स आ रहे हैं, two answer means true false, yes no, हाँ ना, इस तरह का कुछ सिचुएशन है, तो आप उसके लिए बुलियन Data Type यूज़ कर सकते हैं। देन आपको टेक्स्ट, पैराग्राफ्स, ठीक है, कैरेक्टर्स, इस तरह का अगर डेटा स्टोर करवाना है तो आप स्ट्रिंग Data Type यूज़ कर सकते हैं। अगर आपकी Data Type डिफाइंड नहीं है तो उसकी Data Type होगी अनडिफाइंड। अगर आपके पास कोई डेटा नहीं है, आप डिफाइन ही नहीं कर सकते data type, then it will be undefined, ठीक है। सिंबल जो Data Type है वो यूनिकनेस के लिए यूज होती है। अब देखो यूनिक को समझाना हम लोग डिटेल में बाद में इसको वीडियो में समझेंगे, बट आप फॉर एग्जांपल समझो दो भाई हैं, जुड़वा है, एकदम सेम टू सेम दिख रहे हैं, बट क्या वो सेम है? नहीं, सेम नहीं है। Even though they are looking like same, exact same, but वो सेम नहीं है। इस तरह की चीज़ें आप सिंबल से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल 2 एंड 2, क्या 2 और 2 सेम है? यस सेम है, बट अगर आप उसको सिंबल बना के यूज करोगे then they are not same, ठीक है। They are like two different symbols जो कि यूनिक है अपने आप में, ठीक है। तो फर्दर वीडियो में इसको डिटेल में कवर करने वाले हैं। Then what is big int? Big int is like कि नंबर्स एंड बड़े नंबर्स, बिग, देखो बिग वर्ड यूज है, इट मींस बड़े नंबर्स, ऐसे नंबर्स जो नंबर Data Type से भी बड़े हैं, मतलब देखो जो भी Data Type होती है उस Data Type की साइज होती है, मेमोरी में स्टोर होता है वो डेटा, ठीक है। तो ऐसे डेटा, ऐसा नंबर जो कि नंबर Data Type में कवर नहीं होने वाला है, that will be covered in the big int, ठीक है। तो जब नंबर का टॉपिक आएगा तब हम इसको फर्दरली डिटेल में कवर करने वाले हैं बिग इंट को, ठीक है। Next is non primitive data types. तो Non Primitive Data Types में सबसे पहले आता है ऑब्जेक्ट। अब ऑब्जेक्ट क्या होता है? ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट उप्स का एक कॉन्सेप्ट है, उप्स मीन्स ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड programming. तो ऑब्जेक्ट बेसिकली होता क्या है? ऑब्जेक्ट एक Data Type है जिसको हम रियल वर्ल्ड एंटिटी को रिप्रेजेंट करने के लिए यूज़ करते हैं। अब रियल वर्ल्ड एंटिटी क्या होती है? For example a person, a car, an account, right. तो इस तरह की अगर आपको कोई एंटिटी रिप्रेजेंट करनी है तो आप ऑब्जेक्ट बना सकते हैं। ऑब्जेक्ट में मेनली दो चीज़ होती है, स्टेट एंड बिहेवियर। स्टेट मतलब प्रॉपर्टीज, उस पर्टिकुलर एंटिटी की विशेषता जो बताए, जैसे कि पर्सन, पर्सन का नाम, ठीक है, पर्सन की date of birth, car, car का नाम, कार का बेसिकली ब्रांड नेम, कार का colour, account number, account name, bank name, ठीक है। एंड बिहेवियर, मतलब अगर अकाउंट में आप क्या क्या बिहेवियर्स, क्या क्या एक्शंस परफॉर्म कर सकते हैं, विड्रॉ कर सकते हैं, सेव कर सकते हैं। कार में आप क्या कर सकते हैं, एक्सेलरेट कर सकते हैं, आप ब्रेक लगा सकते हैं। तो इस तरह की चीज़ें अगर हमें रिप्रेजेंट करनी है तो हम ऑब्जेक्ट Data Type यूज़ करने वाले हैं। नेक्स्ट इज एरे। अगर हमें मल्टीपल डेटा स्टोर करवाना है सिंगल Variable में तो वो पॉसिबल नहीं है, उसके लिए हमें एक Data Type यूज़ करनी पड़ती है एरे। एरे में हम मोर देन वन एलिमेंट या more than one data store करवा सकते हैं ईजिली, वो हम फर्दरली देखेंगे कि हम इसको कैसे कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट इज फंक्शन। अगर हम कोई कोड बार बार लिख रहे हैं, बार बार लिख रहे हैं और हम चाहते हैं कि बार बार ना लिखें, हम सिंगल टाइम लिखें और उसको हम रीयूज़ कर लें, उस कोड को अगेन अगेन जब भी हमें वो कोड चाहिए हम उसको रीयूज़ कर लें, तो उसके लिए हमें फंक्शंस बनाते हैं, ठीक है। Next is primitive versus non primitive. तो primitive एंड Non Primitive में क्या डिफरेंस होता है, तो अभी तक आपको समझ में आ गया होगा कि मेनली जो मेन डिफरेंस है वो ओरिजिनल Value एंड रेफरेंस का ही मेन डिफरेंस है primitive एंड Non Primitive में, ठीक है। तो अगर हम Non Primitive कोई भी Data Type यूज़ कर रहे हैं तो it means we are using reference, और अगर हम primitive यूज़ कर रहे हैं it means we are using original value, ठीक है। तो ये मेन डिफरेंसेस आपको primitive एंड Non Primitive में याद रखने हैं, and, uh, these are enough for primitive and non primitive.